नमस्कार आप देखरे महान्यू सेवन और मेहोर रिंकू पांताओने क्या बीजेपी की अगवाई वाला एंडिये तिसरी बार सत्ता में लोटेगा क्या विपक्षी इंडिया ब्लॉग परधान मंत्री मोधी को टक्कर दे पाएगा या फिर कुछ नया सर्प्राइज होगा इन सारे सवालों की जवाब आज मिल जाएंगे क्योंकि कुछ ही देर में लोगसभा चुनाओ के लिए वोटों की गिंती 8 बजे से ही शुरू हो चुकी है महिनों की तयारी और 6 हफ़ते तक चले चुनाओ अभियान की बाद मंगलवार को नतीजे सभी के सामने होंगे सुबह 8 बजे से मत गनना शुरू हो चुकी है लोगसभा चुनाओ के नतीजों से जुड़ी पलपल की अपडेट्स जानने के लिए बने रही है महा न्यूज सेवन के साथ लोगसभा चुनाओ 2024 के नतीजे कुछ ही दिर में आने शुरू हो जाएंगे महाराश्च्ट की 48 सीटों पर शुरूआती पाच चुनाओ थे बिते लोगसभा चुनाओ में महाराश्च्ट की 48 सीटों में से एंडिये ने 41 सीटों पर कबजा किया था अकेले बीज़पी के खाते में 23 सीटे गई थी वोटों की गिंती शुरू हो चुकी है देश की 542 सीटों पर मतगनना हो रही है रुज़ानों में एंडिये 22 सीटों पर आगे है 13 सीटों पर इंडिया गटबंदर ने बड़त बना रखी है महाराश्च्टों में एंडिये 3 सीटों पर आगे है उत्धय मढ़ी लोगस्भा सीट पर शुसेना शिंडिग० liquid ऑशुसेना उधाष गुट के बीच मुकाबला है दुसरी और उधाष गुट से अरविंद सावन्थ चुनाव मैंदान में है दक्षिन मध्य मुंबई सीट पर शियूसेना बनाम शियूसेना उद्धव गुट के बीच मुकाबला माना जा रहा है शिन्य गुट से राहुल शिवाले चुनाओ मैदान में है दूसरी और उद्धव गुट से अनिल देसाई है दोनों में से जीत की से मिलेगी आज इसका फैसला हो जाएगा महराश्टु की उत्तर मध्य सीट पर मुकाबला बीजेपी बनाम कॉंगरेस माना जा रहा है बीजेपी ने यहां से उजवल निकम को टिकेट दिया है कॉंगरेस से वर्षा गायकवार मैदान में है मुंबई में कुल 6 लोग सुभा सीट है जिन पर इस बार काटे की टकर नजर आ रही है दक्षिन मुंबई, दक्षिन मध्य मुंबई, उत्तर पश्ची मुंबई, उत्तर मध्य मुंबई, उत्तर पूर्व मुंबई और उत्तर मुंबे में महायूती बनाम महाविकास आघारी के बीच मुकाबला है कुछ सीटों पर शिंदी बनाम उद्धो ठाकरेतों कुछ सीटों पर बीजेपी बनाम कॉंगरेस का मुकाबला है लोगसभा चुनाओ की लिग काउंटिंग सुभा आठ बज़े से शुरू हो चुकी है महाराश्टों के नागपूर में मतगरना को ध्यान में रखते हुए मतगरना केंद्र पर सुरक्षा वेवस्था बढ़ा दी गई है लोगसभा चुनाओ 2024 के आज यानि की चार जून को नती जा रहे है कुछी देर में महाराश्टों की सभी 48 सीटों पर वोटों की गिंती हो रही है यहाँ पहले चरण में 19 अप्रेल को 5, दुसरे चरण में 26 अप्रेल को 8, तीस्वे चरण में 7 माई को 11, चौथे चरण में 13 माई को 11 और पांचवे चरण में 20 माई को 13 सीटों पर वोटिंग हुई थी वैसे तो हर सीट महतोपूर्ण है लेकिन कुछ ऐसी सीटे है जिन पर सभी की नजरे ठीकी हुई है इसमें मुंबई उत्तर सीट है यहाँ से केंद्रे मंतरी पियूश गोयल चुनाओ मैदान में है साथ ही मुंबई दश्चिन से अर्विंद सावंत शिूसेना यूबिटी मुंबई उत्तर मद्र से वर्षा गायपार कॉंगर्स से तो भिवन डिसी कपिल पाटिल भाजपा और बीट से पंकरज़ा मुंडे भाजपा मैदान में है इलेक्शन की पलपल की खबर जानने के लिए महान्यूस सेवन के साथ बने रहे है नमस्कार आप पहुचना चाहते हैं उपने करियर की उच्छाईयों पर तो करियर गाइडन्स के रूप में आपकी मदद के लिए नाखपुर में आया है कियान करियर पॉइंट अक्याडमी कियान करवाएगा IIT, JE, NEED, EMS, KVPY, MHD, CET और Board exam की भी पक्की तैयारी पंद्रह वर्षों से भी ज़्यादा experience टीचर करेंगे आपको गाइड यहाँ पर आप सिर्फ सीखेंगे नहीं तो समझेंगे भी बैच स्टार्ट प्रॉइंट अवर आटरेस कियान करियर पॉइंट लॉग नमर दो ओंकार नगर बेसा रोड नियर काला मारुप्ति टेंपल जेमत नगर नाखपुर अवर कॉंटेक्ट डबल एट्री जरो पोर सीवन नाइन एट जरो और 904907-9674